Hey guys, welcome back, मैं हूँ Neeraj Sharma और आप देख रहे हैं Neeraj What's Spoken English दोस्तों English में ऐसे तमाम सारे मुहावरे हैं जो देखने से बिल्कुल अठपटे लगते हैं लेकिन उनका meaning बिल्कुल different होता है तो आज आपके सामने है जी rain like cats and dogs यह देख आपको लग रहा होगा कि कुटे बिल्ली की तरह बारिश होना rain like cats and dogs लेकिन मैं आपको इसका सही मतलब समझाता हूँ श्रीमान जी इसका सही मतलब होता है बहुत तेज बारिश होना बहुत तेज बारिश होना अब मैं इसके example देके आपको समझाता हूँ कि आप इसे अपनी language में कैसे use कर सकते हैं सबसे पहली चीज तो आप simply बोल सकते हैं बढ़ी तेज बारिश हो रही है बाहर तो it is raining like cats and dogs सबसे पहली बात तो यह है तो example मैंने लिखे होएं जैसे आपने बोला कि when you go out जब आप बाहर जाओ take an umbrella with you चाता लेके जाना क्योंकि because it's raining like cats and dogs outside क्योंकि बाहर तो बहुत तेज बारिश हो रही है और दूसरा है दोस्तो the roads are muddy सडकों पर कीचर बढ़ा हुआ है in the town the roads are muddy in the town the roads are muddy in the town because it rained like cats and dogs yesterday सारी की सारी जो सडके हैं वो कीचर से बढ़ी हुई है से बढ़ी हुई को सारी सडके कीचर से बढ़ी हुई है क्योंकि कल बारिश हुई थी because it rained like cats and dogs yesterday तो अगर आपके सामने कभी आता है कि rain like cats and dogs तो इसका मतलब है बहुत तेज बारिश हो दा ऐसी बहुत सारी वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चनल को सबिस्क्राइब कीचे फ्री है और मिलते हैं अगली वीडियो